दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc second year fourth semester zoology के unit second application of genetic engineering से जुड़ा हुआ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बायोचिप। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बायोचिप होता क्या है, बायोचिप का यूज़ क्या है और साथ ही साथ जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसके क्या बेनिफिट है। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले आपको बता दें कि बायोचिप को हम DNA Microarray या फिर डीएनए चिप भी कहते हैं। तो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, हो सकता है आपके एग्जाम में बायोचिप की जगह डीएनए चिप या फिर DNA Microarray दे दे। तो आप याद रखिएगा कि बायोचिप को ही हम डीएनए चिप या फिर DNA Microarray भी कहते हैं। DNA microarray is a new technology to measure the level of the mRNA gene product of a living cell. तो DNA Microarray वास्तव में है क्या, पहले हम ये समझते हैं, यानी कि बायोचिप होता क्या है इसको समझते हैं। तो आपको बता दें कि बायोचिप का use measure of expression level of genes में किया जाता है, यानी कि किसी भी जीन का एक्सप्रेशन क्या है, उसके एक्सप्रेशन का लेवल क्या है, इसको मेज़र करने के लिए हम बायोचिप का यूज़ करते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब भी कोई जीन अपने आप को एक्सप्रेस करता है तो वहाँ पर क्या बनता है, वहाँ पर बनता है मैसेंजर आरएनए यानी कि एमआरएनए। तो सिंपल वे में हम कह सकते हैं कि जब भी हमें जीन एक्सप्रेशन को मेज़र करना हो तो हमें डीएनए चिप या फिर बायोचिप का यूज़ करना पड़ेगा। A microarray chip is a rectangular chip on which is imposed a grid of DNA spot. तो बायोचिप या फिर माइक्रोएरे चिप की बात करें तो यह एक तरह से रेक्टेंगुलर चिप होता है जिसके ऊपर ढेर सारे डीएनए स्पॉट लगे होते हैं, जैसा कि आप राइट साइड फिगर में देख सकते हैं। Each spot is the array contain million of copy of some DNA strand bonded to the chip. Chip are made up tiny so that a small amount of RNA is needed from experimental cell. तो बायोचिप होता क्या है कि इसमें एक सॉलिड स्टेट होता है जिसमें कि ढेर सारे जीन या फिर कह सकते हैं कि डीएनए स्पॉट लगे होते हैं, और ये जो डीएनए स्पॉट है ये मेज़र करते हैं कि कितने एमआरएनए बने। तो ये जो डीएनए स्पॉट है जो सॉलिड स्टेट पर लगे होते हैं, इसी स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं बायोचिप। तो किसी भी सेल में सारे जो मैसेंजर आरएनए बन रहे हैं उनको आप एक साथ ही मेज़र कर सकते हैं, कौन सा एमआरएनए बन रहा है और कौन सा एमआरएनए नहीं बन रहा है। तो इस तरह से आपको उस सेल का एक प्रोफाइल मिल जाता है कि उस सेल में कितने एमआरएनए बन रहे हैं और कितने एमआरएनए नहीं बन रहे हैं। इसे हम कभी-कभी ट्रांसक्रिप्टोम एनालिसिस भी कहते हैं। तो इस तरह से इसे पता चलता है कि जब आप किसी सेल के बारे में एनालिसिस कर रहे थे या किसी भी सेल के बारे में जान रहे थे, तो उस समय कितने जीन टर्न ऑन थे, यानी कि कितने जीन में जीन एक्सप्रेशन हो रहा था, या फिर कितने जीन में जीन एक्सप्रेशन नहीं हो रहा था, यानी कि जो जीन एक्सप्रेशन था वो टर्न ऑफ था। तो टर्न ऑन का मतलब जीन एक्सप्रेशन का होना और टर्न ऑफ का मतलब जीन एक्सप्रेशन का नहीं होना। तो यहाँ पर दो सेल का हमें कंपैरिजन करना है, एक नॉर्मल सेल है और दूसरा है कैंसर सेल। तो यहाँ पर हम सेल का प्रोफाइलिंग करेंगे और पता लगाएंगे कि कैसे नॉर्मल सेल में या फिर कैसे कैंसर सेल में डिफरेंट टाइप के एमआरएनए बन रहे हैं या फिर डिफरेंट टाइप के जीन एक्सप्रेशन हो रहे हैं। तो हम यहाँ पर एक तरह से बायोचिप के थ्रू ये चीज़ें पता लगाते हैं, ठीक है ना, कि नॉर्मल सेल में और कैंसर सेल के एमआरएनए या फिर जीन एक्सप्रेशन में क्या-क्या प्रोसीजर है, क्या-क्या डिफरेंस है। तो आपने नॉर्मल सेल लिया और कैंसर सेल लिया, ठीक है, और दोनों के एमआरएनए को कलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर हमारा जो पहला स्टेप था आइसोलेशन ऑफ एमआरएनए था। अब इसके बाद क्या करना है, सेकंड स्टेप है प्रिपरेशन कलर्ड लेबल सीडीएनए। तो इसमें हम क्या करेंगे कि दोनों सेल के लिए हम अलग-अलग कलर्ड सीडीएनए बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल सेल है उसके हम सीडीएनए को ग्रीन कलर से लिए हैं, यानी कि लिए हमने यहाँ पर ग्रीन फ्लोरेसेंट प्रोब यूज़ किया है। और जो कैंसरियस सेल है, ठीक है, उसके जो सीडीएनए है उसको हमने रेड फ्लोरेसेंस प्रोब से कलर किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सीडीएनए है कैंसरियस सेल का, वह रेड फ्लोरेसेंस प्रोब से कलर किया गया है। तो सीडीएनए बनने के बाद जो मैसेंजर आरएनए है वो डिग्रेड कर जाते हैं और हमारे पास सीडीएनए बचता है नॉर्मल सेल का और कैंसरियस सेल का। इसके बाद हम एक चिप लेते हैं जिसे हम बायो चिप कहते हैं। तो इस चिप पर पहले से ही डीएनए स्पॉट या फिर कह सकते हैं माइक्रोस्कोपिक डीएनए स्पॉट मौजूद रहता है। तो ये होता क्या है, तो इस पे क्या होता है, स्लाइड पर डीएनए के छोटे-छोटे स्पॉट लगे होते हैं जिसमें कि कोडिंग सीक्वेंस होते हैं जो कि अटैच होते हैं सॉलिड सरफेस से। तो इस डीएनए स्पॉट में कोडिंग सीक्वेंस मौजूद है। अब क्या करेंगे, अब इन दोनों सीडीएनए को हम इन डीएनए स्पॉट से बाइंड कराएंगे और बाइंड करा के हम देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं, तो ये सीडीएनए बाइंड कब होगा, ये बाइंड तब होगा जब इसके पास इसका कम्प्लीमेंट्री मौजूद होगा। यदि दोनों का एक्सप्रेस हो रहा होगा तो दोनों ही बाइंड करेंगे, अगर दोनों में एक्सप्रेशन नहीं हो रहा होगा तो दोनों ही बाइंड नहीं करेंगे। और इस बाइंडिंग पैटर्न का जो एनालिसिस है हम स्कैन करके करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बाइंडिंग कराते हैं।
तो बाइंडिंग में क्या कहते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि जो दोनों तरह के कम्प्लीमेंट्री डीएनए हैं उनको हम डीएनए स्पॉट के साथ जोड़ते हैं। और मैंने बताया था कि ये डीएनए स्पॉट क्या है, यह एक प्रकार के माइक्रोस्कोपिक डीएनए स्पॉट है जो कि कोडिंग सीक्वेंस रखते हैं और ये एक सॉलिड सरफेस से जुड़े होते हैं। अब इसके बाद क्या कहते हैं कि हम इसे वॉश करते हैं, जितने भी जो अनवाइंडिंग सी डी एन ए है यानी कि अनलेबल्ड सी डी एन ए है वो यहाँ से वॉश हो जाते हैं, यहाँ से हट जाते हैं। अब इसके बाद हम स्कैन एनालिसिस करते हैं। तो अब ये एनालिसिस क्या दिखाता है, यानी कि अगला जो स्टेप रहेगा वो है एनालिसिस स्पॉट। तो एनालिसिस स्पॉट में रहता क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। तो यदि इस चिप पर यदि केवल नॉर्मल जो सेल थे यानी कि उसके जो डीएनए वो एक्सप्रेस होते हैं तो यहाँ पर आपको केवल ग्रीन कलर का स्पॉट दिखाई देगा। तो यहाँ पर ये क्या मेज़र कर रहा है, नॉर्मल सेल का सी डीएनए मेज़र कर रहा है। और आपने देखा था कि हमने जो नॉर्मल सेल का सी डीएनए था उसे हम ग्रीन फ्लोरेसेंस प्रोब से कलर किया था। और यदि आपको रेड कलर का दिख रहा है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर कैंसरियस सेल अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है। अब यदि ये दोनों ही एक्सप्रेस हो जाते हैं तो यहाँ पर आपको येलो कलर का दिखाई देगा। तो इस तरह से आप एक ही प्लेटफॉर्म पर दिखा सकते हैं कि कौन सा मैसेंजर आरएनए बन रहा है, कौन सा मैसेंजर आरएनए नहीं बन रहा है, यानी कि कौन से सेल में जीन एक्सप्रेशन हो रहा है, कौन से सेल में जीन एक्सप्रेशन नहीं हो रहा है। अब बात आती है कि इस टेक्निक का यूज़ हम कहाँ करते हैं। तो आज के दौर में इसका यूज़ कई सारे डिजीज़ को डायग्नोस करने में किया जा रहा है। तो इस तरह से आप डायग्नोस करके बता सकते हैं कि किस तरह का डिजीज़ है, कौन सा डिजीज़ है और उस डिजीज़ को कैसे ट्रीट किया जा सकता है। क्योंकि अगर आप डायग्नोस कर लेते हैं तो उसका ट्रीटमेंट आपको पता चल जाएगा और उस हिसाब से आप उस सेल का ट्रीटमेंट कर पाएंगे। मान लीजिए कि बॉडी में कैंसर सेल है, ठीक है, तो वो एक स्पेसिफिक एमआरएनए बना रहा है। चूँकि कैंसर हुआ है तो बहुत सारे सेल बन रहे हैं तो बहुत सारे एमआरएनए भी बनेंगे। तो जब हम इसे डायग्नोस करेंगे तो हम क्या करेंगे, इसके ट्रीटमेंट के लिए इसे हम सप्रेस करने की कोशिश करेंगे, यानी कि जीन एक्सप्रेशन को रोकने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे हम डीएनए चिप या फिर बायो चिप का यूज़ करते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और यदि कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।